नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका जीवन साक्षी.न वे तो कैसे हैं आप सभी I hope you are all doing great अगर आप साधी करना चाहते हैं और रिस्ते की तलास में हैं पर आपको आपके लिए अभी तक सही जीवन साथी नहीं मिल पाया है या आपको पहले भी साधी कर चुके हैं किसी बस आपकी पत्नी खतम हो गए है या आपका तलाख हो गया है तो बिलकुल आप सही जगा पर आए हैं हमारी संस्था जीवन साक्षी.न ऐसी लड़कियों के वाइव डटा पब्रिश कराता है जिन लड़कियों की आर्थे किस्तिती खराब होने के कारण रिस्ता नहीं हो पा आते हैं अगर आप जीवन साक्षी.न पर नए हैं तो आप हमारी संस्था की माध्यम से आपके लिए एक सही जीवन साथ ही चुन सकते हैं बना किशी परिशानी के तो जो आप स्क्रीन पर फूटू देख रहे हैं आज हमें नोंने अपना बायोड़ाटा भेजा है इनका ना लगता है कि सीमा जी का प्रोफाइल आपके अकॉर्डिंग है और आप भी ऐसी ही वदू की तलास में थे तो आप इनसे आगे की बात बढ़ा सकते हैं रिस्ते के लिए तो आप वीडियो को अंते तक देखें ताकि आप इनके बारे में सही जानकारी प्राप्त कर सकें सीमा जी हर्याना सौनीबत की रहने वाली हैं सीमा जी विडो हैं इनके हजबंड एक्सपायर कर गए हैं और इनकी कोई संतान बगेर नहीं है इनके पिताजी दौरा हमें इनका वायोडाटा प्राप्त हुआ उनका कहना था कि उनको अपनी बच्ची की दूस्ती साधी करनी पड़ेगी और इतनी कम रूम्र में उनकी बच्ची विद्वा हो जाएगी क्योंकि सीमा जी की पिताजी ने एक अच्छे घर आमें इनके सस्ट्राल वाली भी काफी अच्छे थे पर इनके हजबंड को कोई बीमारी वगेरा थी इस कारण से वो इस दुनिया में नहीं रहे तो सीमा जी के सस्राल वाले भी चाहते हैं कि इनका घर बस चाहे क्योंकि सीमा जी की उम्र भी काफी कम है और इनकी कोई बाल वच्छे नहीं है जिसके सहारे ये जीवन गुजार सके तो इनके घर वालों ने और इनकी सस्राल वालों की रजबंदी से इनकी दूसरी साधी हो रही है वो भी चाहते हैं कि इनका घर बस और इनको भी खुश्ट आने का दिकार है क्योंकि सीमा जी की उम्र भी क्या है इतनी कम उम्र है इनकी तो उनके दोरा ही हम इनका वायवड़ाट अपरा पपान नहीं है लड़के से लड़के से भले ही सीमा जी पड़ी लिखी नहीं है पर इनके पिता जी ने काफी संसकार दी है जो एक लड़की में होने चाहिए और घर परिवार की एच्ट को लेकर चलना चाहिए इस सब इन दूसरे साधी के लिए आई हम आपको बता देते हैं इनको एक ऐसी रिष्टे की तलास है जो इनका सम्मान कर सके और हिंदु जाती से हो और इनको हर्याना के आसपास के रिष्टे चलेंगे वायर की उमार इनको 30 से 38 साल के बीच में चल जाएगी अगर आप बेदूर हैं तला और लड़की की मंतली इंकम को लेकर इनका कहना है कि ये महीने में बस इतना कमा लेते हो जिससे इनका गुजारा हो सके और कोई जादर डेमांड नहीं है जल्दी ये दूसरी साधी करना चाहते हैं इनकी और भले ही आप गराय के मकान में रहते हैं या आपके पास खुद का मकान बगरा नहीं है तो भोई आप इनसे आगे की बाद बढ़ा सकते हैं और एजुकेशन भी इनको कोई माइने नहीं रखता है गर आप मतला अच्छी लड़की से साधी करना चाहते हैं भले ही वो पढ़ी लिखी नहों तो आप इनसे आगे की बाद बढ़ा सकते हैं आजा सके और यह आप से संपर करके आगे की बात बढ़ाएं अगर आपको इनका वाइव डाटा पसंद आया हूँ तो वीडियो को लाइक करें साथी आप हमारी यूटीब चैनल जीवनसाक्षी.in को भी सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं एक नए रिस्ते के साथ थैंक्स आपको नो जाटा तो मैंने हो जाएं करें वतर बात बेसे दो कम्हारी चीजिर करें टաर।